हेलो गाईस, नमस्ते, आज है 18th of June, और आज है Tuesday, और आप मेरे स्क्रीन को आज देख सकते हैं, आज हमने को स्टॉक्स में इंटारे टेडिंग करके, फिल्हाल अरौंड दस अजार के आसपास हमारा एंटो एंटो एंट प्रॉफिट जनरा है, तीन लाग की कैपिटल के ऊपर तीन लाग का कैपिटल मतलग, जैसे आपको पता हो जो जो बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, जिसके आंदर 5 तैंग्स मिलता है, इंट्राडे टेडिंग करने के लिए, तो मैंने यहां पर 6 स्टॉक्स लिए हैं, 1,2,3,4,5,5 पास स्टॉक्स लिए हैं, यह पास स्टॉक्स क हैं, वो इंट्राडे ओर्डर्स है, जिसमें मैंने 5 तैंग्स लिए करके, आज की लिट में ओर्डर्स लिए हैं, और आज की दिन में ही मुझे इन ओर्डर्स को क्लोस करना है, ठीक है, तो इसके पीछे, मैं आपको कुछ चार्ड्स दिखाता हूँ, कि किस लॉजिक के एसा यहां पे, ठीक है, तो यह 10.15 तो 10.45 को चैंडल है, थर्टी मिनिट का टाइम फ्रेम है, यहां पे आप देख सकते हो कि यहां पे मैंने यह पोजिशन लिया, और अप्रॉक्सिमेटली मैंने 52 के आसपास 51.50 पे उपन स्टॉक्स बेचे, 52 पे उपन स्टॉक्स बेचे, तो 6% के आसपास मुझे इसमें प्रॉफिट हुआ, तो 14,000 उपी इसका प्रॉफिट यहां पे मेरा ब्लॉप हो गया है, तीक है, मैं आप रिस राइस्टर के भी दिखाता हूं, तो यह है 14,000 का प्रॉफिट, फिल दूसरा स्टॉक जो हमने लिया था, यह एकिन एवलान जो है हमने एंटिसपेट किया था, कि उपर जाएगा, लेकिन उपर नहीं गया, नीचे की तरफ गया, तो जब 11.15 तो 11.45 का केंडल यह वाला जो रेंड केंडल बना, यहां पे हमने एंटिसपेट किया, कि हमारा एमन का ट्रेड जैसे हमने सुचा है कि उपर की तरफ जाएगा, वैसे नहीं जाएगा, और इसलिए हमने इस रेड केंडल पर इसको एक्जिट के, एक छोटा सा 3,000 रुपे का रॉस लेटर के, अभी फिलहाल हमारे तीन ट्रेड चल रहे है, पहला ट्रेड चल रहा है, यह A, R, E and M, जो कि इसका बेसिकली यह जो स्टॉक है, वो एक बैटर 11.10.45 के आसपास हमने लिया था, 13.95 की रेंज पे, और फिलहाल हम देख सकते हैं कि यह स्टॉक को हमने एंटर इया हुआ है, क्योंकि हमें हमारे ट्रेड चल रहे है, तो अगर यह स्टॉक, 13.86 के नीचे क्लोज होता है, वो इभी कैंडल, तो हम उसको एक्जिट करने हैं, वरना इसको अनी करते ही करेंगे, तो फिलहाल यह जो कैंडल है, 12.15 to 12.45 का कैंडल जो है, यह क्लोज होता है, 1389.30 के इसका जो प्रीएस कैंडल है, वो उसका जो है 1387.5, यहापे आपको दो दिखेगा, 1387.5, तो बिकॉज यह वाला जो कैंडल है, 12.15 to 12.45 का कैंडल, प्र इसको अभी फिलहाल एक्जेप्ट ही करेंगे, इसको continue करेंगे, तो दूसरा स्टॉक हमारे पास अभी है, वो है जुबिलेंट फूर बोक्स, जुबिलेंट फूर बोक्स भी हमने लगबद 546 के लेवल पे दिया था, थोड़ा सा निगेटिव चल रहा है, लेकिन हो सबता ह कि आगे चल की है, उबर की तरफ जाए, और थीसरा जो स्टॉक हमने लिया हुआ है, वो APL Apollo, जो की फूरा प्रोफिट पे चल रहा है, यह हमने 1576 के लेवल के असपास लिया था, और अभी यह 1583 के लेवल पे चल रहा है, और अभी भी यह पॉसिटिव टेटिट पे चल रह तो आज की टेट में, अडियर में सारे पोजिशन को स्टॉर अभी के अभी करो, तो 3.3% का मुझे इसमें पॉफिट मेल रहा है, तो दोस्तों यह है बेनेफेट इंट्राडे ट्रेडिंग करने का, अगर आप प्रॉपर स्टाटिजी को यूज करके, जो स्टाटिजी है हम हमारे Market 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 Trading Institute के mentorship program में सिखाते हैं, अगर उसको अगर आप यूज करते हो और प्रॉपर तरिके से risk management करके, जो कि हम आपको हमारे mentorship program में risk management भी सिखाते हैं, position sizing भी सिखाते हैं, चार्ट को read करना भी सिखाते हैं, और stop selection भी सिखाते हैं, अगर यह पूरा process अगर आप यूज करक अगर आपको जो profit होगा, उसके आप समझे को one tenth या one fifth loss होगा, तो मैं आपको example के बताता हूँ, अगर आपके पास तीन देना capital आपका जो profitable days है, उसमें अगर आपका 10,000 रुपे का profit हो रहा है, profitable days में, तो तीन दिन में आपका 30,000 दिलग का profit गो सकता है, विकिंग यूज सब example होगा कि इसका guarantee नहीं है, बड़ ये on an average जो हमने past performance में देखा है, वो आप समय आपको एक example बता रहा हूँ, तो तीन दिन में आप देखिए 30,000 रुपीज में profit का possibility है, तो अगले दो दिन में आप 10,000 रुपे का profit का possibility है, तो अगले दो दिन में आप 10,000 रुपे का profit बना कर कि जल सकते हो, मतलब आप देखिए 8% का return आपका पर week का profit बन सकता है, और हफते का 30% के आसका profit बनने का potential है, ठीक है, ये मैं आपको potential बता रहा हूँ, इससे जादा भी हो सकता है, ऐसे कम भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि market है market dynamic होता है, तो दिसी भी angle से हम यह नहीं बो सकते क कि ऐसा guaranteed profit होगा है, इससे जादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिनि इन जेनरल जो हमारा एक track record रहा है, जो हम हमारे students low market master trading institute के mentorship program में सिखाते है, उसके basis पे मैं आपको यह live example यहाँ पे दिखा रहा, ठीक है, तो ये हमारा आज का एक overview रहा, intraday trading का, नेक्स्ट वीडिय मैं share करूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इसी प्रकार्सिफ प्राग मार्केट से related news, updates and strategies की नियर, हम आपको daily market से related videos लेके आएंगे, तो ज़रूर बेल आकोन को भी दवाईए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और मैं आपसे मिलोंगा अगरे विल्वो में, तद तक के लिए, thank you.